ग्रीन मॉर्णिंग एव्ड़डी तो आज पूरे देश भर के ग्रीन प्रांट के स्टेशन को हमारी तरब से बहुत-बहुत स्वागत तो आज बहुत लंबे समय के बाद में हम लोग लाइव मीट करने जा रहे हैं वो भी ओपन लाइव मीट आज हम पूरा देश दोबारा से करोना में पीरत है सब लोग सब लोगों के जगा पे लॉगडन लगा हुआ है महराष्ट की बात करें तो डेली का कई हजारों लोग वहां पे करोना पॉस्टिव आ रहे हैं पूरे अगर महराष्ट की बात करूं तो साड़े छे लाख करोना positive वहाँ पे लोग हैं करनाटकाई के बात करूँ तो 5.5 लाख लोग है वहाँ पे तो आज मेरा ख्रिदेश का कोई भी कोना ऐसा नहीं है जहां पे करोना का प्रकोप दुबारा से चलनी रहा है पिछले साल अगर देखा जाए तो बहुत कम थी हमारी run rate जिससे death जो थी बहुत कम थी लेकिन इस बार जो देखने को मिल रहा है उसमें बहुत ज़्यादा death हो रही है पिछली बार हम लोग ने देखा कि जो age थे जो लोग बुड़े थे जो 45 साल से उपर थे उन लोगों को ज़्यादा critical situation में आना होता था लेकिन आज की rate में देखा जाए तो आप देखो है तो यह बहुत घंबीर मुदा है हमेश से बचके रहना है मैं हमेशा Green Planet की आर्मी को हमेशा बोलता हूं कि हमेशा अपने घर पे रहो सेफ रहो अगर कहीं पे बहुत कहीं जगा पे तो बहुत सक्त तरह तरह से कॉर्फ्यू लगा हुआ है कहीं जगा पे बहुत अभी भी लोग घुम भिर रहे हैं उनको लगी नी रा की करोना है अगर मैं अपने यहां पंजाब में जलंदर की बात करूं तो हाला कि यहां पे जलंदर में पुछले साल के मकाबले में चार गुना करोना है उस समय डेली के 500 से 200 लोग करोना पॉस्टिव डेली आते थे आज 500 से 600 ल पहलने के बाबजूद भी लोगों के अंदर खौफ नहीं है लोग फिर दोबारा भीड में कटे हो रहे हैं और मैं देखता हूं बहुत सारे लोग तो मास्क पहनते ही नहीं है तो मैं एक सब लोगों को हमारी ग्रीन पैंड आर्मी को यह रिक्वेस्ट करूंगा यह आप निकलिए और यह में किसी भी तरह की देखिए ध्यान से चुनिए आप घर से अकेले जाते हैं लेकिन आते हुए करोना साथ में लेके आ सकते हैं तो ध्यान रखिए जैसे आप घर से अकेले गए थे तो बापस भी घर पे अकेले ही आए उसके लिए हमें पूरी इतिहात को वर्तना होगा उसको यूज करना होगा में को दोबारा इसके बताने की जुरूरत नहीं है सब लोगों को पता है कि हमें किस तरह से अपनी protection को करना है तो इसलिए मैं ये कहूंगा कि बस हमें इस दौरान अपने आपको इससे बचा के रखना है क्योंकि ये second wave चल रही है इंड ये किसी सरकार का काम नहीं है या किसी और अधिकारियों का काम नहीं है ये हम सब लोग देशवासियों का काम है अगर हम सब लोग अपने घरों में बैठ जाएंगे और उस lockdown का पालन करेंगे तो ये wave जो है वो खतम हो सकती है तो मेरी तरब से request है हमारी green pen family की तरब से आप स सब लोग करोना के महामारी के टाइम पे थोड़ा सा अपने आपको precaution में रखो अपने घरों पर रखो उन चीज़ों का पालन को जो चीज़ें गौर्मन की दरब से सब जग़े पे फैलाई जा रही है उनको पालन कीजिए उसको आज हम लंबे समय के बाद में बहुत सारे कि पैसा कमाने के लिए हम लोग कर रहे हैं जिनको खाना खाने के लिए जिनको घर का गुजारा करने के लिए पैसे की जरूरत है तो हमें काम करना बहुत जरूरी है आज हम लोग बहुत ही एहम मुद्दे के बात करने जा रहे हैं कि हर जगा पर यही बात चल रही है वर्क फॉम हों घर पे बैठके काम करो बहुत सारी कंपनिये बोल रहे हैं घर पर बैठके काम करो लेकिन हमारे इंडिया की 90% पॉपलेशन को यही नहीं पता कि व्रक फॉ किस तरह से उन points को आप अपने life में implement करोगे, अपने आप में implement करोगे, काम में implement करोगे, तो आप देखोगे कि आपके results बहुत better आएंगे आपके काम करने के लिए. तो यह जो मैं points बोलना हूँ, इस points को आप लिखना शुरू कीजिए. अपने हो सकता है, अपने साथ में copy pen रखिये, जो जो मैं points लिखता जाऊंगा, उसको आप note down कीजिए. तो सबसे पहले, हमें घर पे काम करने के लिए सबसे पहला जो काम है, वो है अपने घर के environment को working के हिसाब से बनाना. यह बहुत है. So सबसे पहले कहें, create an environment for working. मतलब घर के environment को काम के लिए त्यार करना, यह सबसे important चीज़ है. क्या होता है, हम घर पे बैठे होते हैं, तो कोई इदर से बात कर रहा है, को उदर से बात कर रहा है, हम लोग phone पे लगे हुए हैं, तो आपका जो constitution level है, वो नहीं बन पाता, जिसके कारण आपकी efficiency, जो 100% होनी चाहिए, वो cable 10% रहती है. तो यही कारण है, कि लोग घरों में रहके, proper way से काम नहीं कर पाते हैं, क्योंकि वहाँ पे, वो जा तो अपने family के साथ वीजी रहते हैं, या फिर वो अपने, किसी ना किसी disturbance में रहते हैं, तो हमें सबसे पहले, अपने घर के environment को change करना है, जब आपने घर पे करना है काम. तो इसमें सबसे पहले है, आपने अपने environment में change लाना है, ताकि आप अपने घर पे बैठके काम कर सकें. So, दूसरा point क्या है, इसमें सबसे important चीज़ है, कि get a office in a home, तो get a office in a home, अपने घर में office बनाओ, अपने घर में office बनाओ, बहुत सार लोग कहते हैं, सर इसकी क्या जरूरत है, देखें सबसे पहले, जब आप किसी भी काम पे जाते हो, सुबह उठके, आप portman डालके, टाई डालके, आप घर से निकलते हो, आप अपने दिमाग में ये चीज़ें लेके चलते हो, कि मैं आज काम पे जा रहा हूँ, तो जब तक ये आपकी सोच नहीं पैदा होगी, कि एक environment office वाला create नहीं होगा, आपके घर के किसी भी कोने में, चाहे वो कोई भी कोना हो, बेशक 5 पाइ 5 फिट का कोना हो, उसमें एक table लगा कर, और एक कुर्सी लगा कर, आप अपना एक office बनाओ, जहां पे आपको कोई बंदर disturb ना सकरे, उस वहां पे जो बी आपको चीजें चाहिए, अगर आप computer पर काम कर रहे हो, तो computer होना चाहिए, अगर आप mobile पर calling काम करते हो, तो आपके लिए calling होनी चाहिए, यहाँ आपको जो फाइले हैं आपकी, जिसके उप आपने उपर काम करना है, वो सारी चीज़ें आपकी एक जगा पर पड़ी होनी चाहिए, ताकि आपको ऐसा लगे कि जैसे ही आप उस एरिया में एंटर किये, तो आपको लगना चाहिए कि मैं आफिस में एंटर हो गया, तो आपके अपने घर में एक ऐसा एरिया, बहुत जरूरी है यह डिजाइन करना जब तक आप यह एरिया डिजाइन नहीं करोगे, तब तक आप का मेंटली तोर पे आप कभी भी रेडी नहीं हो पाओगे, कि घर पे बैठे बैठे काम की एफिशेंसी जो है, वो 10% ही रह गया, अगर आप लोग चाहते हो, 10% से 100% तक अपनी एफिशेंसी को लेके आना, त इन चीजों को apply करो, तो सबसे पहला point मैंने आपको क्या बला, कि आपने घर में ही एक छोटा सा office बनाओ, चाहे वो किसी भी corner में हो, जहाँ पे आपको यह feel होना चाहिए, वहाँ पे आप हो सकते हो तो अपने banner लगा दो, products को रखो, files को रखो, सब चीजे वहाँ पे रखो, इसको इतना बड़ी है धन से बनाओ, ताकि आपको feel हो कि मैं अच्छे business में एक अच्छी जगा पे बैठाओ, और हो सकता है वहाँ पे आप अपनी pictures खीच, उसको click करके अपनी downline में, अपने जितनी भी team में उनमे spread गरो, ताकि वो लोग भी आपको देखके अपने घरों मे अपने offices बनाएं, जैसे बहुत सारे हमारे असेट के बास घर में, उन्होंने mini warehouse लिया हुआ है, उन्होंने बहुत चोटे-चोटे office बनाए हुए, वहीं पे आप अपना एक office setup कर सकते हो, तो यह office setup से ही, आप mentally ready हो पाएंगे, किस तरह से आप best कराम कर सकते हैं, नेक्स्ट पॉइंट जो है, कि keep define your hours, यह सबसे important है, कि बहुत सारे लोग कहते हैं, यहाने हमने घर में काम करना है, तो जो hours हैं आपके, वो define होने चाहिए, for example, मैं सोचता हूँ, 10 वह से लेके 12 बज़े तक morning में काम करूँगा, यह define होना बहुत जरूरी है, बहुत सारे लो अगर call नहीं आई तो मैं नहीं करूँगा, तो आप कभी भी proper efficiency से काम नहीं कर पाऊँगे, तो अगर आपने proper efficiency से काम करना है, तो आपको hours, जैसे office में hour होते हैं आपके, कि 9.30 जाना है, तो 5.30 आपका close होगा office, तो एक उस hour के अंदर आपके अंदर एक औरा रहता है, आपक अंदर एक ऐसा environment रहता है, जिसके कारण आप उसको उसके अंदर रहके एक बढ़िया performance करेट करते हो, तो इसी तरह आपको अपने घर में भी, आपको एक hours fix करने होंगे, में भी वो 2 घंटे हो, 5 घंटे हो, 10 घंटे हो, वो depends on your work, आपके काम के हिसाब से आपको define करना है, कि आप कितने घंटे काम कर सकते हो, अगर ये भी define नहीं है, तब भी आपकी efficiency नहीं आएगी, क्योंकि जब आपने आपको daily, ये भी नहीं है, कि आज 10 से 12 काम कर लिया, कल मेरा मन किया, मैं 2 से 4 कर लूगा, पर 100 मेरा मन किया, मैं 5 से 7 कर लूगा, no, ऐसा नहीं होना चाहिए, ए A की, A की fix time, जो भी आप easily, आपको जो best रहे, उसको fix की दिये, उसको fix करके उसके उपार work on की दिये, जब तक ये आप करोगे, उसके आप देखना, इसके result within 21 days, जैसे इस चीजों की आपको आदत पड़ेगी, आपके जो results है, more than, more than आपके सोच से बहार चले जाएंगे, क्य हैं, तो हमें लगता है कि हम लोग कुड़ा बजामा पहन के, या night dress पहन के, या घर के जो भी कपड़े हमें मिलते हैं, उसमें हम लोग काम करना शुरू करते हैं, आप ध्यान रखिए, जैसे ही आप dress code में आते हो, आपके अंदर का business man जा जाता है, जब आप कुड़ा बजा सही हमने अपना business को start करना है, काम को start करना है, तो हमें dress code में आना है, यह बहुत important है, अब जो भी आपकी dress है, आप coat band पहनते हो, या फिर एक t-shirt पहनते हो green band की, जो भी आप, आपको लगना चाहिए कि जैसे ही मैंने वो dress code पहना, तो आपको लगए कि मैं I am office में चला गया तो वो feelings आपके अंदर आने चाहिए, जैसे वो feelings आने चुरू हो जाएंगी, तो आपके अंदर का जो business में आना वो बहार आके उसकी efficiencies को आपको बढ़ाना शुरू कर देगा, तो यह mostly 99% लोग यह गलती करते हैं कि dress code नहीं होता, वो casual रहते हैं, कोई बिस्तर पे लिटा सबसे important चीज़ एक और आती है point जो अभी last point मैं जिसको बोलने वारा हूं, focus on your work, right, so सबसे पहले क्या होता है, कि बहुत सारे लोग अपने काम के ओपर, जैसे ही आपने काम आज करना शुरू किया, तो आपको पता होना चाहिए, आज मैंने क्या काम करना है, उसके ओपो focus ल हो गया, थोड़ा सा मैंने देखा कि मैं बच्चों के साथ में फ्री काम कर रहा हूं, साथ में दूसरा है कर रहा हूं, no, जब आप काम कर रहे हो, जो भी आपने time select की है, माल ये 10 से 12 आपने 2 घंटे काम कर रहा है, तो 2 घंटे में ना तो जैसे आप office में रहते हो, ना ही wife हो होता है, इसी तरह आपको dedication के साथ, focus के साथ काम करना है, और जैसे आप focus के काम करोगे, तो 8 घंटे की efficiency किवल 2 घंटों में आप निकाल दोगे, तो ये focus बहुत जुरूरी है, और next point जो है, बहुत important है, वो normally जब हम घर पे रहते हैं, आज कल internet का जमाना है, तो घरों में भी smart TV लगे हुए हैं, या बहुत सरे लोग internet के उपार, Facebook, या किसी बहुत सरी चीज़ों पर busy रहते हैं, या बहुत सरे लोग तो आज करोना की date में news पर news देखते जा रहे हैं, तो यहां पर मैं देखूँगा कि मैं ये खुद हूँ, एक जितनी जरूरत है, जो TV और news जो भी आ आपने तया कर रही है, कि इतनी limit में ही देखना है, यह नहीं है आपके पास, आज बहुत 24 घंटों में 24 घंटे घर पे हो, तो आपने 16 घंटे TV पे लगा दी, तो जैसी news आप सुन रहे हो, जैसा TV देख रहे हो, आपके जो ideas हैं, वो वैसे बनने शुरूर हो जाएंगे, नहीं कहता कि news देखना जरूरी नहीं है, बिलकुत दुनिया की खवर रखने बहुत जरूरी है, और TV देखना entertainment के लिए बहुत जरूरी है, आपके health के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन उसको limit कीजिए, जैसे यह आपने 2 घंटे या 3 घंटे चार घंटे का time office के लिए रख अगर आप सोचोगे कि आज मैं casual में सुबह उठा बरश किया और phone बकर लिया और काम होना चुरूरी हो जाएगा, आपकी efficiency काम तो करो गया, लेकिन efficiency नहीं है, तो यह सारे चीज़ें आपके लिए बहुत important है, और last में एक चीज़ important है, upgrade yourself, अगर आज आपको 10 से 12 आपकाम कर आपको जहां पर लगता है कि मेरे के अंदर कौन सी कमी है, या मेरे के अंदर कौन सी ऐसी चीज़ है जो मेरे को सीखनी चाहिए, चाहे वो product relating हो, चाहे वो marketing relating हो, इन सब चीज़ों को आपने अपनाओगे, तब जाके आप अपने घर पे बैठ कर एक अच्छी efficiency के साथ काम कर तो अगर इन चीज़ों को आप apply नहीं कर रहे हो, तो 100% गरंटी देता हो, आपकी efficiency 10-20% से ज्यादा नहीं आएगी, अगर इन चीज़ों को आप follow करोगे, तो आपकी efficiency automatically आप 100 को touch करना शुरू करता हो, तो अभी हम लोग ने बात की, कि work from home किस तरह से, जो environment कैसे create करना है, य आप लिख सकते हो, सब लोग, what work to do, घर पे काम करना क्या है, यह बहुत important चीज़ है, तो बहुत साथ लोग यह सोचते हैं, करना क्या है, हम लोग बैठ जाते हैं, हमने एक साइट पर corner पर table लगा लिया, वहाँ पे books रख दी, file रख दी, product रख दी, सब कुछ रख दी, लग आप एक list create करोगे, एक new members, जब भी आपके पास घर पे आप बैठे हो, जो भी आपने timing, जो schedule हमने fix किया, उसके आम लोग करेंगे, एक list बनाएंगे, वो list जो है, new members की होनी चाहिए, जैसे जो आपको, जिसको आपने data ही कठा करना, जो last मैंने वीडियो में बोला भी था, त आपको maximum से maximum आपको data इकठा करना है, तो आप बहुत सारे जो लोग computer चलाते हैं, तो वो Excel के उपर एक data बना सकते हैं, तो उसमें ये सारी चीज़ें जो हैं, बहुत important है, तो जितने लंबी आपकी ये list होगी, उतना ही business आपका बढ़ा होगा, तो जितने लोग आपके पास data आपके पास ज्यादा होगा, उतना ही आपका business बढ़ा होने वाला है, तो आप इसके दारान अपनी list को increase कर सकते हो, बेशा का आप लोगों से दोस्तों से अपने number लोग किसी से, या किसी और बहुत सारे website से number मिल जाते हैं, बहुत सारे लोग आपको data बेशते हैं, बहुत सा लोगों की team है, उनको ये काम बहुत जरूरी है, उनको help करना है, अपने दूसरे जो team members है, जो आपके down के team member हैं, उनको आपने help करना है, कि वो लोग भी अपनी list को बनाएं, क्योंकि उनको बिल्कुल नहीं बता कि करना क्या है, तो आप उसको उन 10 से 12 से 12 बज़े तक जो भ बार-बार-बार आप बोलोगे तो daily उनको check करो, कि आपने कितने बनाएं, वो कहेगा मैं दिन में 10 बनाएं, यहां 20 बनाएं, तो जितने भी आपने उसने list करेट गी, आप उसको follow up ले सकते हो, तो यह important है कि आपने अपनी team के अंदर आपने खुद को list बनानी है, अपनी team बनों को बोलके daily उनको उनकी list बनानी है, second point जो है, यह list बनाते हो, दो चीजों को बहुत ध्यान रखना है, list बनाते समय, इसकी categorize बहुत करनी है, आपने है, कि जिस बंदे को आप phone number या नाम लिख रहे हो, वो कौन सा business कर रहा है, खेती बाड़ी का कर रहा है, agriculture का कर रहा है business man है, healthcare में है, marketing में है, कौन सा business में है, male है, female है, कौन सी age है, यह पूरा data गराब बनाओगे, तो आपको जट से पता चल जाएगा, कौन से लोग है, level के जो लोग है, जो ज़्यादा attract हो रहे हैं आपके business के अंदर, तो यह data आपके लिए बहुत fruitful होगा आने वाले दिनों मे आप शुरू से यह बना करें, और तीसरी चीज़े है, अगर उसमें आप grade कर सकते हो, उन लोगों को जब आप call करते हो, एक column जरूर रखो कि इतने से इतने आपके उनके पास क्या free time है, तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, हम उनके जो business R होते हैं, उसके अंदर phone करते रहत हैं, जहां वो सही डंग से बात नहीं करते हैं, आपको टालने ही कोशिश करते हैं, तो आप उनसे पूछ सकते हो, कि सर आप कब आपका free time है, तो जो भी उसका free time होगा, माल लिजे वो कहता ही 527, मैं 5-7 वज़ तक free हूँ, तो आप उसके आगे लिख सकते हो, 527 के हंदर ही म तो रहता है, तो जिसके कारण हम लोग कहते हैं, कि हम लोगों ने बहुत सरी lead तो generate की, लेकिन उस lead के अंदर हमें उसमें बहुत ज़्यादा benefit नहीं मिल पाया, तो ये चीज़ों को उपर बहुत important है, तो जब भी lead generate करनी है, तो हमें सबसे पहले ये पता होना चाहिए, कि उ जब भी आप उसको filter लगा के किसी भी ढंग से आप उसको अपना वो list निकाल सकते हो, तो ये बहुत important है, तीसी जो चीज है, हमें अपनी downline के अंदर, ये बहुत important है, कि discussion करनी है, regular, उनके अंदर discussion, regular discussion होनी चाहिए आपकी, कि किस तरह से हम लोग अपने business के अंदर, वो क्या कर रहे हैं, उनकी family कैसी है, आप एक list मना सकते हो, कि इस बंदे को मैंने हफते में हर लोगों को आप weekly touch में जरूर है, उसकी personal life के बारे में, उसकी health के बारे में, उसकी family के बारे में पूछो, फिर उसके बाद में उसके वो daily क्या कर रहा है, क्या उसका activities हैं काम करने की, तो आप उसको judge कर सकते हो, किस तरह से हो, कौन से time में best time कर सकता है, तो उसे हम बोल सकते हैं कि ये वाला time हम लोग दोनों conversation में रखेंगे, जिससे हम लोग बहतरीन काम कर सकते हैं, तो ज आपका जो efficiency level वो और जदा increase होगा, क्योंकि जो लोग आपको सुनने वाले हैं, वो लोग free होंगे और उन्होंने आपको timing दिया होगा, कि हाँ आज कमल जी सर का phone आने वाला है, तो वो पहले से ready रहेगा, जैसे कि आज हमारी live meet चल दे तो आप सब लोग पहले से क्याई दिन में रहोगे, तो आप वो timeally ready रहेंगे आपको सुनने के लिए, यह बहुत important है, तो यहाँ पे एक और चीज़ है, तीसरा point क्या है, train your team, सबसे बहुत important है, यह आपने अपनी team को trained करना है, यह बहुत important है, तो बहुत सार लोग के दे, trained कैसे करना है, तो इसके ओपर भी मैं आ आपने हर एक जो आपके अंदर new members है, या पुराने members है, या जितने भी आपकी team है, उसका level check करना है, उनको किन-किन चीज़ों की जरूरत है, तो इन चीज़ों के, for example, क्या उनके पास literature पूरा आ चुका है, क्या उनके पास सारी videos है, क्या उनके पास कितनी knowledge है, यह सारी आप क्या करोगे, यह पूरा work आपने अपनी team के साथ, लोगों को train करने में, लोगों को discussion करने में, ताकि उनकी जो regular activities है, उसके उपर काम करने में, और उनका जो है list create करने में, और उसके उपर work करने में, यह सारी चीज़े है, तो अभी तक आप लोगों को यह पता चल गया होगा कि हम अपने घर पर बैठ के काम किस तरह करते हैं, किस तरह क्या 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 काम करना है, तो जैसे मैंने आपको बताया कि घर में बैठ के आपने list create करनी है, अपने new customers को call करनी है, अपने डाउनलें की team member है, उनको call करनी है, अब मैं इन दो चीज़ों को डोणों को अलग वोई सेम आप हलका सा कैजल हो के उसकी हेल्थ के बारे में जान सकते हो उसकी फैमिली हेल्थ के बारे में जान सकते हो और साथ में मकसद क्या होता है इन से बातों करने का आपने उन चुरुवाति बातों में ये wein करना है कि कस्टमर की need क्या है वो किस बिजनस से अधारित है वो कहता जी मैं अग्रिकल्चर से अधारित हूँ, कौन सी फसल लगा रहे हो, यह वाली फसल लगा रहा हूँ, कितने यूरिया डाल रहे हो, ज़्यादा से ज़्यादा आप questions पूट कीजिए लोगों को, नॉर्मली क्या होता है इंडिया में, हम लोग उल्टा काम करते हैं, उसको बोलने नहीं देते हैं, ज़्यादा स्यादा खुद बोलते हैं, तो हमें यह नहीं पता चल सकता है, जिससे कि वो आदमी अपने दिमाग में क्या सोच रहा है, अगर आपको यह पता करना है, कि दूस इतने ज्यादा question put up करोगे तो आपको पता चल जाएगा उसका पूरा का पूरा scenario जो है उसकी life का आपके सामने आ जाएगा तो बातों ही बातों में आपने ऐसे questions को put करना है आपको पता लगना चाहिए कि इसको कौन से product की जरूरत है यहां वो business opportunity ढूंड रहा है यहां वो किसी product के को ढूंड रहा है for example वो कह रहा है कि मेरी health अच्छी नहीं है क्यों नहीं अच्छी है क्या चीज में problem आ रही है क्यों आ रही है यह सारे चीज़ें को आप जब पूछोगे तो आपको जब ज़्यादा question पूछोगे तो आपको यह चीज क्लियर हो जाएगा इस रंदे को कौन सी नीड है कौन सी चीज की जरूरत है आप फिर उसको पता जलने के बाद में आप उसको इसका solution दे सकते हो अगर आपको ही उसकी नीड नहीं पता चले तो आप solution क्या दोगे तो आप क्या करोगे अगर आपको किसी भी customer की नीड नहीं पता है तो आप फिर advertisement करने लोग करना चुरू करते हैं तो जब भी आपके घर में आपको क्या आप ज्यादा स सब्सक्राइब आप ज्यादा उनको जब क्वेशन करोगें सुनना की कोशिच के रिए आप उसको यह जानने कोशिच कीजिए कि उनकी जरूरत क्या है चाया वो पड़क लेटेड हो चाया वो बिजनर लेटेड हो अगर आपको यह कर आप कामजाभ हो गया तो समझेव 80 परसंट काम आपका सॉल्व हो गया 40 परसंट आपको आप उसको इसको ईजी कवर कर सकते हो तो जैसे आपको नीड़ बता चली आप उसका solution दे सकते हैं अकर उसको कोई Hakk Philippines के लगना है उसको तो सबसे पहले उसकी नीड जगेगी तो आप उसके solution देने में सक्षम रहेंगे तो जितने ज़्यादा solution आप दोगे उतना ही better वो आपके ओपर उसका confident build-up होगा वो लगेगा कि यह बंदा जो मेरे को बता रहा है यह solution maker है otherwise आप बिना उसकी नीड पता किये जब उसको product के बारे में बताना शुरू करोगे तो आपको लोग है यह बंदा advertisement कर रहा है यह salesman है यह solution maker नहीं है तो मैं यहाँ पर आपको बुल रहा हूं कि आपने solution maker बनना है ना कि हमें salesman बनना है तो salesman को लोग भगा देते हैं जो solution maker होते हैं डॉक्टर से हैं वकील से सारे solution makers हैं तो लोग हम इनके पास खुद चलके जाते हैं तो हमें second point क्या है solution देना है और जैसे ही आपने उसको solution दिया तो तीसरा point में आपको सबसे important आ जाएगा कि आप उसको retail कर सकते हो ब्रत को सबसे पहले क्या किया आपने find need फिर उसके बाद में क्या हुआ आपने उसका solution दिया and then हम आपको आप उसको retail कर सकते हैं तो जैसे ही retail में गए हम लोग तो हम उसने product को बेचा फिर हमारा काम रहेगा सिर्फ follow-up का तो जैसे retail करने के बाद में हम उसको follow-up करेंगे तो then क्या होगा हमारा result आएगा तो जैसे ही हमारा follow-up के बाद में result आता है तो result के बाद में आपके पास opportunity अगर मान लो आपने grow बेचा है retail किया है या bloom retail किया है या health care का विट and fit कुछ भी anything या community booster आज की दिनों में चल रहा है तो वो retail किया है इन सब को आप जब retail करने के बाद में result आने के बाद आप उसको एक opportunity के बारे में बात कर सकते हो future की क्या कर सकते हो green plan के साथ green plan में जुननेक से क्या फाइदे हो सकते हैं इन सब बातों को आप आगे बढ़ा सकते हो तो ये सारी चीजे चैनल क्या बना है ये एक नए customer के साथ बात करने का channel है तो बहुत ही असान धांगा ये तो अगर आप इसको इन steps को follow करोगे तो आपको easily 10 में से minimum 7 to 8 customer आपके साथ में stuck होंगे बस इसमें सबसे key point एक ही है आपने customer की need को जानना है बस अभी तक आप सब लोग को ये clear हो चुका होगा कि किस तरह से हम लोग उने घर पे बैठके काम कैसे करना है सो अभी जो है main point जो सब का question है बहुत सरे leaders का questions आते हैं कि सर हम अपनी team को develop कैसे करें हम team को multiply कैसे करें तो ये बहुत important part है ये जो चीजे हैं आप सब लोग इनके ओपर पूरा ध्यान जो भी हूँ आपको point बताने जा रहा हूं इसके ओपर पूरा ध्यान दीजिए तो पहला क्या था हम लोग ने एक new customer को call कैसे करने हैं उसके साथ बातचीत कैसे करने हैं अब मैं बात करने जा रहा हूं अपने team members को develop कैसे करना है घर पे बैठ कर राइट तो सबसे पहले हम लोग इस part के अंदर point one पे लिखेंगे कि हमें जैसे वे लाप को शुरू में बात बोले था सब्सक्राइब करना है तो बहुत सब्सक्राइब करना है इसमें एक बहुत इंपॉर्टन चीज क्या है कि जब भी आप किसी भी आप लीडर्स का आपने team members का नाम लिखिए उनको आप एक-एक product के उपर describe करना शुरू कीजिए for example grow के उपर आप बातचीत करना चाहते हैं त दूसरे दिन बात कर रहे हो पूरे दिन के उपर बात कीजिये तो उसके बाद सबसी इंपॉर्टन के अपने team के अंदर product कैसे है health के बीडियू के बात कर सकते हो तो लोगों को products के आपर company की profile के आपर company कि पूरा किस तरह से history के ओपर पूरा train होना बहुत जुरूरी है जब लोग से बात करो तो ये कभी भी खतम नहीं होने वाला जब तक आप उनको ट्रेंटा है लोग उनको जानते हैं लेकिन वह किस तरह से लोगों को अपनी फैमिली के नंदर उनको इसके बारे में नॉलज नहीं तो हमें लोगों को ट्रेंड करना है तो सबसे पहले अपनी टीम को ट्रेंड करना है पड़क के उपा हर एक पड़क के उसके अंदर क्या है किस तरह से वर्किंग करता है किस तरह से हम रिजल्ट ले सकते हैं तो नॉर्मली क्या करते हैं हम लोग मीटिंग में उनको बता देते आपकी 10 से 15 लाइन होने चाहिए एक प्रक के उपर benefit की बात नहीं करो benefit अलग से benefit अलग से 20 आपके 20 benefits ऐसे होने चाहिए आप उसको बता सको तो अगर आप बहुत अच्छे धंग से कर सकते हो तो एक प्रक का एक आप लिखो company के बाद बहुत सार literature है बहुत सार लोग उसको पढ करो और उसके अंदर देखोगे आप 10-15-20 लाइन है जो आपको अच्छी लगती है उसको लिखो या Google को पर सर्च कर सकते हो जो भी आपको बास knowledge है उसके आप इदाफा कर सकते हो उसके नीचे आप benefit तो जे पूरा का पूरा एक paper ready करके आप उसको WhatsApp कर सकते हो या उसको by mail जम जिसी भी किसी भी तरह आप उनको भेज सकते हो तो ऐसे अपने पूरी team member को एक एक के करके हर product के बार में knowledge देनी शुरू करो अब knowledge देने में तो हम बहुत लोग master है क्योंकि मैंने आपको पहले बोला कि हम लोगों को सुनते कम हैं बोलते जादा हैं तो हम लोग बोलते जात हमें लगता है कि हमने अपना काम पूरा कर दिया नहीं यह काम पूरा ने हुआ यह one side single traffic ले गया है हमें two side communication चाहिए मतलब जितने लेवल पर आपने समझाया है क्या उसी लेवल तक उसको समझाया यह बहुत important है तो यहां पर second step यो है आपका train करने के बाद में हर तीसरे दि every third day आपने उससे listening करनी है उस परक के वारे में जो वी आपने उसको train किया है so हर तीसरे दिन उनको सुनना है कि अगर आपने grow, bloom, nitro king के वारे में बताया है तो वो क्या बोलना है वो आदा घंटा बोल पाते हैं दस मिनट बोल पाते हैं या दो मिनट बोल पाते हैं तो आप उससे यह judge कर सकते हो इस level को देख सकते हो कि भाई यह जो बंदा है अभी तक मेरी बाते कितनी समझ पाया है क्या मैंने जो 100% दिया था उसमें से 10% इसने grab किया या 20 किया या 50 किया या 70 किया सो यह आपके लिए सबसे important है जैसे ही आपने दिया after 2-3 दिन के बाद में उसको बलो किसके उपर work out कर work out करने के बाद में हर तीसरे दिन के बाद में उस product के बारे में सुनना शुरू करते हो और जैसे ही आपको result 70% cross होने शुरू हो जाएं तो समझ लेना कि वो बंदा train होने के शुरू हो गया है जैसे हो 70% cross करता है तो आपको लगता कि वहाँ मेरे से दीरे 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 after experience वो बंदा automatically 100% तक वो touch कर जाएगा तो हमें सबसे पहले क्या करना है उन लोगों को train करना है product के बारे में प्लान के वारे में जो भी उनकी queries है one way one यह नहीं है कि एक ही दिन में सब को समझा दोगे तो for example आपने पूरा एक 20 साल का थ्यास 20 मिनट में बता देते हो तो 20 मिनट का बंदा जो आप बताते हो तो वो दो मिनट का याद रखता है तो दो मिनट के अंदर वो जब किसी बंद करना है और तीसरा जो है आपको क्या पता नगीचा की उसका जो knowledge level जो है कहां तक महुँचा है यह बहुत important है आपके team member जो है जो आपके साथ काम कर रहा है उनका level क्या है उनका education level क्या है? उनका product के उपर knowledge level क्या है? उनका plan के उपर knowledge level क्या है? तो जैसे ही आप उनका knowledge level को judge करना शुरू कर देते हो, तो आपको ये चीज़ें सीधी complete होने शुरू हो जाती है, कि इस बंग्दे को product के उपर खोड़ा कम knowledge है, तो मैं इसको product की knowledge दूँगा, इसको health के product में उसको देंगा तो जब तक आप उनसे सुनोंगे नहीं आप इसका पैरामिटर नहीं बना सकते कि उनको किस तरह से समझ आए है तो इसलिए, for example, जैसे ही आप करते हो, तो उनको allow करो, कि आप नए customer से बात करो, जैसे आपको लगता है कि 70% cross कर गया वो, तो उनको allow कर दो, कि वो other people को, आज का lockdown है, तो आप फोन पर बात करेंगे, तो उनको conference call के ओपर उसको allow करो, कि तू समझा हो. तो जैसे ही आप conference call के अंदर रहोगे, तो आप पूर जब दूसरा बंदा उसको समझा रहा होगा, तो एक तो आपको पता चल जाएगा उसका level क्या है, second, अगर कोई extra query आ जाती है, जो उसकी knowledge से बहार है, तो आप उसको handle कर सकते हो, तो ये दोनों चीज़े हैं, ऐसे ही 10, 15, 20 conference call करो के, तो वो बंदा जो 70 से 90 तक आ जाएगा, तो धीरे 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 हमें लोगों को train करना है, ये बहुत important है, तो बहुत सारे लोग करते हैं, मैंने form भर दिया, कहानी खतम, भाइसा form भरने का मकसद है, वो आपके school में admission ने रहा है, काम चुरू होता है उस समय, न जाइन कर लिया, जाइन करने के बाद में काम खतम, काम खतम नहीं है, मेरे भाई, काम उस समय शुरू होता है, हमें वो हमारे school में admission ले लिया, उसने, अब हमारी duty बनती है, हम उसको train कितने समय में करते हैं, for example, आप train करते हो, six month में कुछ लोग train कर देंगे, दो महिने में जितने लंबे समय तक आप train कर पाते हो, इसका मतलब आपका school उतना घटिया है, अगर आपका masking अच्छा लेकर आना चाहते हो, तो आपका training level बहुत बढ़िया होना चाहिए, हमें खुद को भी upgrade करना है, अगर जिन जिन परड़क्टर वारे में हमें खुद को knowledge नहीं है, उन बंदब उसने कॉल की, उसमें से केवल दो लोगों को ही रिटेल में mature कर पाया, या उसको deal final हो पाई, और जैसे हो 70-70% को gross करना शुरू हो गया, वो बंदा आपके लिए एक ऐसा diamond produce करना शुरू कर दिया, आने वाले एक-दो साल के अंदर, वो independent distributor के रूप में आके सामने आ होगा, वो independent रूप से आपके साथ कहां करेगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कि कौन सी जगह से कहां से कितना business आ रहा है, तो यह बहुत important शीच है, और इसके इलामा जैसे ही वो 70 cross कर गया, वो आपको पता चल गया कि यह बंदा 70% lead generate कर रहा है, lead generate कर रहा है, lead generate कर रहा है, तो उस समय right time है, उसके goals के उफर काम करने है, यहां पर बहुत सरे लोग problem आ जाते हैं, हम लोग जाता हो पहले goal लगाना शुरू कर देते हैं, जैसे join किया, उसको पूछते हैं, क्या चाहिए, Mercedes चाहिए, ठीक है, लिख अपना Mercedes का goal, रे भाई साम Mercedes चाहिए, उसका पात्वे तो बनाओ पहले, तो हमें सबसे पहले पात्वे बनाना है, और जैसे लग गया, आपको की पात्वे बन गया, अब भया मेरे घर की सड़क अच्छी बन गया, अब मैं मरस्री ला सकता हूँ, right, तो हमें जो पहले काम क्या किया, हमने अपने लोगों को ट्रेंड किया, हमने पता चल जागा, जे लोग इंडिपेंडनली काम कर सकते हैं, फिर एक दिन ऐसा आएगा, कि उनको लोगों को आपकी जरूरत, आपने सीनियर की जरूरत नहींगी, वो अकेले इंडिपेंडनल लोगों के साथ काम कर सकते हों, और जैसे वो इंडिपेंडनल होते हैं, आपका time start होता है उस समय वहाँ पे अपनी team का goal set करने का तो for example तब उसको पूछो कि आज तू independent हो चुका है अब बता तुमारा goal क्या है वो कहता है 50,000 है मेरा 1 lakh है मर्चनी गाड़ी है whatever जो भी उसका goal है life का उस goal को achieve करवाने में उसकी help परो बहुत सा लोग गते हैं मैंने तो इसको join किया था या उसको join किया था अब वो अपनी मर्जी से धीरे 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 बढ़ता जाएगा नहीं जो भी उसने goal लिया है हमें अपनी team या अपने seniors का हमारा धायत भूनता है हम उनको train करें उनको उसकी help करें उसको goal को achieve करने में और जैसे ही पहले जरूरी नहीं बड़ा goal पहले short goal छोटा goal लखो आपने छोटा goal कुछ भी बनाओ उसका for example चाहे उसका mobile का goal हो चाहे उसका two-wheeler का goal हो चाहे वो छोटी गाड़ी तीन लाग चार लाग की गाड़ी का हो छोटा goal उसको achieve करवाओ परपस क्या है उसको goal को achieve करवाने का जैसे आप उसको help करके उसका achieve करवाओगे उससे उसका self confidence बिल्ड होगा उसको लगेगा कि भाई मैं अकीला अपने goal को achieve कर सकता हूँ एक achieve किया mobile का फिर दुसरा bike का कर लिया तीसरा 3-4 लाग की अब वो धीरे धीरे उन goals की तरफ जैसे ही वो बढ़ेगा उसी तरह आपकी team development होने शुरू हो जाएगा तो ये सिर्फ जो business है train to trainer का business है लोगों को train करने का business है अपनी teams को ये right time and lockdown के अंदर आप अपनी teams को train करने में लगे रहो पहले हो सकता है तो आप retail में लगे हुए हो लोगों के customer में follow up में लगे हुए हो तो आज की जहाँ किसी meeting या training या workshop में लगे हुए हो आज की date में तो आप अपने घरों में बैठे हो ना अपने घरों में बैठ कर ये right time है अपनी team के listing करो राइट कौन सो बंदा कौन से कौन से level पे है उसका level चेक करो कि उसको product के बार में कितनी knowledge है उसको healthcare के product में कितनी knowledge है वहुत सारे लोगों को तो हमारे प्रक्टों की भी knowledge नहीं है कि कितने product green planet बना रही है और कितने product बेच रही है उनको केवल यही पता है ग्रोब लूम नाइटर गिंग प्रीमियम बस या भूमिबावर इसके अलावा यह भी नहीं पता है कि हमारे वहाँ पर होम केर ब्रक्टुरी अविलेबल है तो इस तरह से आप सारी सारी नौलेज जो है इस लॉकडाउन के दरान हम लोग face to face यह पर दूसरी बार हो सकता है casual बैठाओ लेकिन नेक्स टाइम उसको बोलना कि भाई पहले अपनी green print की t-shirt dress code में आओ तो उसको भी आदत पड़ेगी कि अपने घर में किस तरह से बात करनी है उस अपने घर में रहके काम कैसे करना है और जैसे आप उसको काम करवाओगे ऐसे तो आप देखोगे धीरे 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 आपकी जो टीम है independent team होती जाएगी और मैं देख रहा हूं कि हमारे बहुत सारे leader ऐसे हैं जिनके अंदर बहुत जबर्दस रटेलिंग का पावर है रटेलिंग बहुत बढ़ीए कर लेते हैं लेकिन वह लोग आगे उनको ड्रेल्फ करने का यहीं एक सिस्ट्म है उनको करना पड़ेगा उनको लिसन करना पड़ेगा लेकिन वन ओन एक तो quietly पता चल रहा है कि वो कितना grab कर रहे हैं तो हमें यह second में जो है जो हमारी तरफ input आ रहे हैं वो करना वह चुरूरी है यह one-to-one हो सकता है कि हाँ मैंने वो training किये तो उसके बाद में one-to-one call करके पूर सकते हो भी है क्या सिखा आप कितना आगया तो आपको पता चल ड़ाएगा what is the level of your team तो जैसे ही आपकी टीम का level increase होगा वैसे आपकी income और आपका level increase होना शुरू हो जाएगा तो अगर आप अपनी income को increase करना चाहते हो तो आपको अपनी team का level increase करना पड़ेगा तो जैसे ही आप इनके में सफल हो जाते हो, यह कोई मुश्किल काम नहीं है, मेरे को पता है, आप लोग सब अपने घरों में बैठके यह काम कर सकते हो, इसमें कोई मैंने ऐसा कोई पॉइंट नहीं बोला, जो आपको बाहर जाके जा महनी चीज, आपके पास मुबाइल आपके पास है, वर्ट जोगने इतने घंटे हमने Mission को प्रमोट करना है, उतने घंटे अपने आपको पूरे Mission को आप देदो, Deport कर दो आपने आपको इतने घंटे मैं घरवालों का नहीं हूँ, इतने मैं चाहता हूँ कि आप इन लोग को अपनी जिन्दगी के अंदर लाओ ताकि आप इनको और जदा अपनी टीम को ड्वेल्प कर सको इस कुरोना के इत्काल में आप अपने घरों में बैठ कर बड़े चेक मना सको तो आगे हम बहुत जग एक बहुत बड़ी सीरीज शुरू करने वाले हैं जिसके हम ये जो छोटे-छोटे मैंने पॉइंट्स आपको डेटेल किये हैं इसको फिर पूरा डेटेल में बात करने वाले हैं तो आने वाले जोने बहुत सारी लगातर वीडियोज एमरी वीक आने वाले हैं तो आप रेडी रहे हैं अपने लिए और लोगों को बताइए ताकि हम लोग connected रहे है green pen के साथ ताकि नहीं नहीं चीज़े आपको सीखने को मुले सो आज के लिए इतने ही thank you very much आप सब लोग अपने घरों में safe रहो सब का ध्यान रखो खुद का ध्यान रखो thank you thank you very much